Hello friends, welcome to samadhanstudy. आज हम पढ़ने वाले हैं BIOLOGY के टॉप 40 क्वेश्चंस। पिछली क्लास में हमने BIOLOGY के क्वेश्चन देखे थे, आगे भी आपको क्लासेस निरंतर मिलती रहेगी, जुड़े रहे चैनल के साथ में। और जो बच्चे क्लास में नए हैं वे सभी सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि आप आगे भी हमारी क्लासों से निरंतर जुड़ सके। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। आज का क्वेश्चन है, अच्छी ओजोन पाई जाती है। ए मध्य मंडल में, बी क्षोभ मंडल में, सी समताप मंडल में, डी आयन मंडल में। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी समताप मंडल में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भोपाल दुर्घटना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? ए हजारों मानव मारे गए थे, बी संपूर्ण भोपाल में रेडियो एक्टिव विकिरण फैल गया था, सी दुर्घटना 2 से 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की रात्रि में हुई थी, डी इस दुर्घटना में मिसाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ। इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स संपूर्ण भोपाल में रेडियो एक्टिव विकिरण फैल गया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। गैसों के निम्नलिखित युग्मों में से कौन हरितगृह प्रभाव का मुख्य कारण है? हरितगृह प्रभाव मतलब ग्रीन हाउस इफेक्ट। तो इसका ऑप्शन है सी ओ टू तथा सी ओ, सी एफ सी तथा S O two, C C O two तथा N O two, D C O two तथा ओ थ्री। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए सी ओ टू तथा सी ओ टू तथा सी ओ। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यूट्रिफिकेशन प्राय देखा जाता है। ऑप्शन ए अलवणीय झीलों में, ऑप्शन बी महासागरों में, ऑप्शन डी पहाड़ों में, ऑप्शन सी पहाड़ों में, ऑप्शन डी मरुस्थलों में। इसका राइट आंसर है अलवणीय झीलों में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सभी बच्चे इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। देखिए क्वेश्चन, जब नदी के जल में घरेलू अपशिष्ट मिल जाते हैं तो ए नदी का जल पीने पर छोटे जंतुओं जैसे चूहे मर जाते हैं, मर जाएंगे। बी बढ़ी हुई सूक्ष्म जीवाणुवी क्रिया सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे लोह को निर्मुक्त करती है। सी बढ़ी हुई सूक्ष्म जीवाणुवी क्रिया घुलित ऑक्सीजन का प्रयोग करती है। डी नदी का जल अभी भी पीने योग्य रहता है। तो इसका right answer friends option number C, बढ़ी हुई सूक्ष्म जीवाणुवी क्रिया घुलित ऑक्सीजन का प्रयोग करती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हरितगृह गैसों में सर्वाधिक आनुपातिक योगदान देने वाली दो गैसें हैं। ए सी ओ टू तथा C H four, B C H four तथा N O N O two, सी सीएफसी तथा N two O, D C O two तथा एन टू ओ। तो इसका राइट आंसर होगा friends option number A C O two तथा C H four. C H four मतलब methane, C O two carbon dioxide. Next question, DB निम्नलिखित में से किसकी मात्रात्मक अभिव्यक्ति हेतु प्रयुक्त मानक इकाई का संक्षिप्त रूप है? ए माध्यम में जीवाणुओं का घनत्व, बी एक निश्चित प्रदूषक, सी संवर्धन में प्रभावी बैसिलस, डी एक निश्चित पीड़कनाशी। तो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स ऑप्शन बी एक निश्चित प्रदूषक। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ओजोन क्षतिकारी पदार्थों के उत्पादन में कमी लाने हेतु विशिष्ट नियंत्रण प्राविधियों पर वैश्विक सहमति पत्र को अपनाया गया। A Rio de Janeiro conference में, बी मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में, सी क्योटो प्रोटोकॉल में, डी वियना कन्वेंशन में। तो इसका राइट आंसर होगा friends option number B Montreal protocol में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। डीडीटी अपशिष्ट भोजन श्रृंखला द्वारा शीघ्रता से गुजरकर जैव आवर्धन उत्पन्न करता है क्योंकि डीडीटी होता है। ए वसा में घुलनशील, बी हल्का विषाक्त, जी सी जलीय जीवों के लिए विषाक्त अविषाक्त, डी जल में घुलनशील। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए वसा में घुलनशील। और वसा में घुलनशील विटामिन बी एंड सी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जल में जैव रासायनिक ऑक्सीजन मांग बीओडी मतलब बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड ए अपरिवर्तित रहती है जब जल में शैवालवी पुष्पन होता है। बी बीओडी का जल में ऑक्सीजन की सांद्रता से कोई संबंध नहीं होता है। सी जल में साल्मोनेला की मापक है। डी बीओडी में वृद्धि होती है जब जल में अपवाह निम्नलिखित मिश्रित हो जाता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी बीओडी में वृद्धि होती है जब जल में अपवाह मिश्रित हो जाता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। वायु प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए भारत सरकार द्वारा उठाए गए कदमों में से एक है। ए पेट्रोल के साथ 20% एथिल अल्कोहल तथा डीजल के साथ 20% बायोडीजल को अनिवार्य रूप से मिश्रित करना। बी पेट्रोल चालित वाहनों का अनिवार्य PUC pollution under control certification जिसके अंतर्गत कार्बन मोनोऑक्साइड तथा हाइड्रोकार्बन स्तर की जांच की जाती है। सी वाहनों में ईंधन के रूप में सल्फर की अधिकतम 500 ppm मात्रा वाले शुद्ध डीजल का प्रयोग करने की आज्ञा देना। और डी सभी बसों एवं ट्रकों द्वारा ईंधन के रूप में प्रदूषण रहित कंप्रेस्ड नेचुरल गैस सीएनजी का प्रयोग करना। तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स।
इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी पेट्रोल चालित पेट्रोल चालित वाहनों का अनिवार्य अनिवार्य पॉल्यूशन अंडर कंट्रोल सर्टिफिकेशन, जिसके अंतर्गत कार्बन मोनोऑक्साइड हाइड्रोकार्बन स्तर की जांच की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का लक्ष्य है ए ओजोन क्षतिकारी पदार्थों में कमी लाना, बी जैव विविधता का संरक्षण, सी जल प्रदूषण का नियंत्रण, डी कार्बन डाइऑक्साइड के निष्कासन में कमी। इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन ए ओजोन क्षतिकारी पदार्थों में कमी लाना। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसके संरक्षण हेतु चिपको आंदोलन प्रारंभ किया गया? ए घास के मैदान, बी वनों, सी पशुधन, डी आर्द्रभूमि। तो चिपको आंदोलन ऑप्शन बी वनों के लिए प्रारंभ किया गया था सुंदरलाल बहुगुणा जी के द्वारा उत्तर उत्तराखंड के चमोली से। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्वाहशील या टिकाऊ विकास पर विश्व सम्मेलन कहाँ पर हुआ? 2002 में, है ना। तो इसके ऑप्शन है ब्राजील, स्वीडन, अर्जेंटीना, दक्षिण अफ्रीका। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी दक्षिण अफ्रीका में। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस एक विकल्प में संपूर्ण वैश्विक ऊष्मायन हेतु उत्तरदायी कुल कुल चार में से दो हरितगृह गैसों के योगदान का सही प्रतिशतता दी गई है? A C F C fourteen percent, methane बीस percent, B C O two forty percent, C F C thirty percent, C N two O six percent, C O two eighty six percent और डी मीथेन बीस परसेंट, एन टू ओ अठारह परसेंट। तो इसका राइट आंसर होगा friends option number A C F C fourteen percent, methane बीस परसेंट। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अनुसार वायु प्रदूषकों के कण के किस व्यास आमाप माइक्रोमीटर में मानव स्वास्थ्य को सर्वाधिक हानि पहुंचती है? ऑप्शन ए 2.5 अथवा उससे कम, ऑप्शन बी 1.5 अथवा उससे कम, ऑप्शन सी 1.0 अथवा उससे कम, ऑप्शन डी 5.2 से 2.5। इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए 2.5 अथवा उससे कम। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक गांव की समीपवर्ती झील में कुछ ही दिनों के भीतर मछलियों की बहुत बड़ी संख्या में मृत्यु हो गई, इसके लिए निम्नलिखित कारणों पर विचार कीजिए। ऑप्शन ए निकटवर्ती क्षेत्रों में उग रही फसलों के लिए भारी मात्रा में यूरिया तथा फास्फेट उर्वरकों का प्रयोग उपयोग किया गया।
बी उस क्षेत्र में विमान द्वारा डीडीटी का छिड़काव किया गया था। सी झील का जल हरा भरा बदबूदार हो गया था। और डी झील के आरंभ झील में आरंभ में पादप प्लवकों की संख्या घट गई जिससे प्रकाश संश्लेषण बहुत ही कम हो गया। झील में मछलियों के मरने के ऊपर दिए गए निम्न में से दो मुख्य कारण थे। तो इसका राइट आंसर है friends option C first and third. निकटवर्ती क्षेत्र में उग रही फसलों के लिए भारी मात्रा में यूरिया फास्फेट उर्वरकों का उपयोग किया गया था। और थर्ड है झील का जल हरा भरा बदबूदार हो गया था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक जल प्रदूषण का जैव संकेतक नहीं है? A sludge worm, B blood worm, C stone fly, D sewage fungus या जलमल कवक। इसका राइट आंसर है स्टोन फ्लाई। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सभी बच्चे सेशन को लाइक करें एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और शेयर करें सेशन को, जिससे और भी लोग जिससे क्लास से जुड़ सके और अपनी तैयारी को मजबूत कर सकें। देखिए क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? ए रासायनिक उर्वरकों के अत्यधिक उपयोग से निकटवर्ती जल राशियों में जल सुपोषित हो सकता है। बी एजोटोबैक्टर तथा राइजोबियम दोनों ही पादपों के मूल ग्रंथिकाओं में वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं। सी साइनोबैक्टीरिया, एनाबिना तथा नॉस्टॉक पादप पोषण के लिए मिट्टी में से फास्फेट तथा पोटेशियम का संगठन करते हैं। डी इस समय यह संभव नहीं है कि मक्का के को बिना रासायनिक उर्वरकों के उगाया जा सके। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए रासायनिक उर्वरकों के अत्यधिक उपयोग से निकटवर्ती जलराशियों में जल सुपोषित हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कोयला ईंधन वाले एक बिजली संयंत्र में विद्युत स्थैतिक अवक्षेपक किसके निष्कासन को नियंत्रित करने के लिए लगाए जाते हैं? A S O two, B N O X, C S P M, D C O. तो इसका राइट आंसर है option number C S P M. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से किस एक विकल्प में सीवेज आश्वनी बहिस्राव, कागज के कारखाने के बहिस्राव तथा चीनी मिल बहिस्राव के बीओडी जैव रासायनिक ऑक्सीजन मांग को उनके आरोही क्रम में रखा गया है? ऑप्शन ए S E less than E S less than P E less than D, option B S E less than P E less than S less than D E, option C P E less than S less than S E less than D E and D S less than D E less than P E less than S E. तो इसका राइट आंसर होगा friends option number A S E less than S less than P E less than D E. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। औद्योगिक तथा नगरीय अपशिष्ट जल को प्राकृतिक सतही जल में छोड़ने के विषय में केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा बीओडी कितनी प्रस्तावित की गई? Less than three point zero P P M, less than ten P P M, less than hundred P P M, less than thirty P P M. इसका राइट आंसर होगा friends option number B less than ten P P M. Next question, प्रकाश रासायनिक धूम या कोहरा के प्रदूषण में क्या नहीं होता है? A ozone, B nitrogen dioxide, C carbon dioxide, D P A N पान पराक्सी एसिड नाइट्रेट। इसका राइट आंसर है friends carbon dioxide C O two. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जिसमें ओजोन परत को मानव क्रियाकलापों से सुरक्षित बचाए रखने के लिए उचित कार्रवाई करने को कहा गया था, यह किस वर्ष में पारित किया गया? तो ऑप्शन ए है 1986, बी 1987, सी 1988, डी 1985। इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स 1987। और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल मॉन्ट्रियल शहर कनाडा में हुआ था। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ब्लू बेबी या जिसे नीला शिशु कहेंगे, ब्लू बेबी नीला शिशु सिंड्रोम संलक्षण किसके परिणाम स्वरूप होता है? ए क्लोराइड की अधिकता, बी मेट हीमोग्लोबिन, सी घुलित ऑक्सीजन की अधिकता, डी टीडीएस पूर्ण घुलित ठोस पदार्थ की अधिकता। इसका राइट आंसर होगा friends option number B met haemoglobin. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? ए जीवाश्म ईंधन का जलना, CO2 का उत्सर्जन, बी नाभिकीय ऊर्जा रेडियोधर्मी कचरा, सी सौर ऊर्जा हरितगृह प्रभाव, डी जैव भार का जलना CO2 का उत्पादन। तो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी सौर ऊर्जा हरितगृह प्रभाव। देखेंगे नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? ए बेसल कन्वेंशन जैव विविधता संरक्षण, बी क्योटो प्रोटोकॉल जलवायु परिवर्तन, सी मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल वैश्विक तापन, डी रामसर कन्वेंशन भूमिगत जल प्रदूषण। तो इसका राइट आंसर है friend option number B Kyoto protocol जलवायु परिवर्तन। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका प्रयोग पेयजल को रोगाणु मुक्त करने के लिए नहीं किया जाता है? A chlorine, B ozone, C chloramine, D phenyl. तो इसका राइट आंसर है friends option number D phenyl. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लंबे समय तक अधिक सिंचाई किए जाने पर खेत में कौन सी समस्या उत्पन्न हो जाती है? ए अम्लीयता, बी सूखा, डी क्षारीयता, सी क्षारीयता, डी धातु विषाक्तता। तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी क्षारीयता। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सन उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस त्रासदी घटित हुई क्योंकि मिथाइल आइसोसाइनेट ने क्रिया की। ए डीडीटी से, बी अमोनिया से, सी सीओ टू से, डी जल से। इसका राइट आंसर है फ्रेंड जल से। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रदूषित जल का सामान्य संकेतक जीव है? A E coli, B P typhi, C C vibrio, D entamoeba. इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स ई कोलाई। हाल ही में भारत सरकार ने पेट्रोल में अल्कोहल मिश्रित करने की अनुमति प्रदान की है। अल्कोहल की कितनी मात्रा को पेट्रोल में मिश्रित करने की अनुमति दी गई है? इसके ऑप्शन है 2.5%, 10 से 15%, सी 10%, डी 5%। तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स 5%, मतलब 5% आप मिला सकते हैं अल्कोहल की मात्रा पेट्रोल में। ठीक है, अब देखते हैं क्वेश्चन, रुधिर में सीसे की सांद्रता का कौन सा स्तर खतरनाक है? Option A 20 microgram per 100 millilitre, 30 microgram per 100 millilitre, C 4 से 6 microgram per 100 millilitre and D 10 microgram per 100 millilitre. तो इसका राइट आंसर होगा friends option number B 30 microgram per 100 millilitre. Next question, fluoride प्रदूषण से मुख्यतः क्या प्रभावित होता है? ए मस्तिष्क, बी हृदय, सी दांत, डी गुर्दे। इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स दांत। जो हमारे दांत होते हैं उनमें यहाँ पर जो काई जम जाती है दांतों में, वो फ्लोराइड का उदाहरण होता है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
एक सूचक जीव के रूप में एस्चेरिचिया कोलाई, जिसे ई कोलाई भी कहते हैं हम, का उपयोग जल में किसके प्रदूषण के निर्धारण में किया जाता है? ए भारी वस्तुएं, बी विष्ठा पदार्थ, सी औद्योगिक बहिःप्रवाह और डी जलीय पादपों का पराग। तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड विष्ठा पदार्थ। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वायुमंडल में हरितगृह गैसों का सबसे बड़ा उत्सर्जक है? ए रूस, B America, C Germany, D Brazil. तो इसका राइट आंसर है friends option number B America. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से कौन प्रदूषित जल में अनुपस्थित होता है? ए हाइड्रिला, बी जलीय हाइसिंथ, सी प्रस्तर मक्खी के लार्वा, डी नील हरित शैवाल। इसका राइट आंसर होगा friends option number A hydrilla. ये जल में रहने वाला ऐसे गुच्छेदार टाइप का पौधा होता है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बीओडी क्या है? ए जल में सजीवों द्वारा उपयोग की गई ऑक्सीजन की मात्रा, बी सूक्ष्मजीवों द्वारा अपघटन के लिए उपयोग की गई ऑक्सीजन की मात्रा, सी जल में उपस्थित कुल O2 की मात्रा, डी उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी सूक्ष्म जीवों द्वारा अपघटन के लिए उपयोग की गई ऑक्सीजन की मात्रा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सामान्य वार्तालाप वाली ध्वनि की तीव्रता होती है, जिसमें हम बात करते हैं किसी अन्य पर्सन के साथ में आमने सामने, तो उसमें कितनी ध्वनि की तीव्रता मापी जाती है? तो ऑप्शन ए है 10 से 20 डेसिबल, ऑप्शन बी 30 से 60 डेसिबल, ऑप्शन सी 70 से 90 डेसिबल, ऑप्शन डी 120 से 150 डेसिबल। तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स 30 से 60 डेसिबल। और आप लोग ध्यान रखेंगे कि ध्वनि की जो तीव्रता है वो डेसिबल में मापी जाती है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपेक्षिक जैविक प्रभाविता से अभिप्राय उन क्षतियों से है जो होता है ए कम ताप द्वारा, बी उच्च ताप द्वारा, सी इंसेफ्लाइटिस द्वारा, डी विकिरण द्वारा। इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स विकिरण द्वारा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। डीडीटी है ए अपघटित न होने वाला प्रदूषक, बी जैविक रूप से अपघटित होने वाला प्रदूषक, सी प्रदूषक नहीं, डी एक प्रतिजैविक पदार्थ। तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए अपघटित न होने वाला प्रदूषक। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। प्रदूषण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा लाइकेनों का उपयोग एक उपयोग है?
ए, ये प्रदूषित जल को उपचारित करते हैं, बी ये प्रदूषण के लिए जैव संकेतक का कार्य करते हैं, सी ये प्रदूषण को बढ़ाते हैं, डी लाइकेन प्रदूषण से संबंधित नहीं है। तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, ये प्रदूषण के लिए जैव संकेतक का कार्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसमें वृहद स्तर पर मछलियाँ मरती हैं? ए मीसोट्रॉफिक झील, बी ओलिगोट्रॉफिक झील, सी नमकीन झील, डी यूट्रोफिक झील। तो इसका राइट आंसर होगा friends option number D eutrophic झील में मछलियाँ मरती है ज़्यादा मात्रा में। ठीक है, आज का सेशन यहीं पर समाप्त होता है और सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको क्लासेस निरंतर मिलती रहें और आप चैनल से जुड़े रहें। ठीक है, धन्यवाद।